Hey guys, welcome back to Knotty Stitches. आज के इस वीडियो में मैं आपको प्लेन Trouser के ऊपर पिंटेक्स और लेस का इस्तेमाल करके सुंदर सा Design बनाना बताऊंगी। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक एजिंग वाली लेस ली है और एक नेट के ऊपर एम्ब्रॉयडरी वाली लेस ली है। इस तरह की लेसेस बाज़ार में बहुत इजीली आपको मिल जाएंगी। अब हम Trouser के नीचे से चार इंच पर निशान लगाएंगे और इसे फोल्ड कर देंगे। अब हम इस कपड़े को कट करके अलग कर देंगे और इस हिस्से को हम बाद में यूज़ करेंगे। अब हम यहाँ से तीन इंच ऊपर की तरफ निशान लगाएंगे और एक सीधी लाइन यहाँ पर हम ड्रॉ कर लेंगे। अब हम इस कपड़े को खोल के यहाँ पर भी एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे और अब हम इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर एक कच्चा टांका लगाएंगे। किनारी से वन पॉइंट टू इंच की दूरी पर हम कच्चा टांका लगाएंगे इस तरह से। अब हम बुकरम का कोई भी एक टुकड़ा लेंगे और उसमें से वन पॉइंट फाइव इंच का एक स्क्वायर पीस कट करेंगे। अब इसे बीच में से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर एक ट्रायंगल कट कर लेंगे। तो इस तरह से एक ट्रायंगुलर शेप कट कर लेंगे और अब हम इस शेप को Trouser के बिल्कुल बीच में रखेंगे इस तरह से और इसे ट्रेस कर लेंगे। बिल्कुल साथ साथ हम ट्रायंगल्स ड्रॉ कर लेंगे। इस तरह से पहले ही शेप कट करके ड्रॉ करने से सारे के सारे ट्रायंगल्स एक जैसे बनेंगे। तो इस तरह से मैंने सारे ट्रायंगल्स ड्रॉ कर लिए हैं Trouser के नीचे। अब हम इन ट्रायंगल्स के ऊपर सिलाई लगाएंगे। जहाँ जहाँ पर हमने निशान लगाया है वहाँ वहाँ पर हमें बारीक बखिए से सिलाई लगा लेनी है इस तरह से। बहुत ही सफाई से जहाँ जहाँ पर हमने पेन से निशान लगाया है बिल्कुल उसके ऊपर ऊपर हमें सिलाई लगा लेनी है इस तरह से। ये देखिए, इस तरह से मैंने अच्छे से सिलाई लगा ली है इसके ऊपर बिल्कुल बारीक बखिए से। अब हम यहाँ से कच्चा टांका निकाल देंगे इस तरह से और अब हम यहाँ से कपड़ा कट करेंगे। ट्रायंगल्स के बीच में से हम एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर लेंगे इस तरह से और छोटे छोटे नॉचेस भी हमें बीच में लगा लेने हैं।
तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा कट करके छोटे छोटे कट्स लगा दिए हैं इनके बीच में। और अब हम इनको इस तरीके से बाहर की तरफ निकाल देंगे, ये देखिए। और अब किसी नुकीली चीज़ की हेल्प से हम अच्छे से इन्हें बाहर की तरफ पुश करेंगे ताकि इसके जो कोने हैं वो बिल्कुल क्लीन बनकर तैयार हो जाएं। तो यहाँ पर हमारे ट्रायंगल्स बन गए हैं। अब इस तरीके से हम फोल्ड करके इन्हें प्रेस कर देंगे। तो इसको मैंने अच्छे से प्रेस कर लिया है और अब हम इसके नीचे कपड़े की एक पट्टी लगाएंगे जिसके ऊपर मैंने फ्यूज़ पेपर चिपका के रखा है। तकरीबन two point seven five inch चौड़ी कपड़े की पट्टी मैंने कट की है। अब इस पट्टी को इस तरह से उल्टा करके Design के ऊपर रखेंगे और सीधी सिलाई लगाएंगे। अब इस तरह से इसे सीधा करेंगे और इसके ऊपर एक टॉप स्टिच लगाएंगे इस तरीके से। इस तरह की सीधी सीधी सिलाइयाँ बहुत ही ध्यान से आपको लगानी है और मैं यहाँ पर बिल्कुल सेम कलर के धागे से ही सीधी सीधी सिलाइयाँ लगा रही हूँ। आप चाहें तो थोड़ा सा लाइट कलर का धागा भी ले सकते हैं, लेकिन आपको इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखना होगा कि सिलाइयाँ एकदम सीधी ही लगें। टेढ़ी मेढ़ी सिलाइयाँ होंगी तो Design बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा। तो यहाँ पर मैंने तकरीबन चार सिलाइयाँ इसके ऊपर लगा दी हैं और अब हम यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़ा कट करेंगे इस तरह से। और आप देख सकते हैं कि ये पट्टी मैंने तकरीबन दो इंच चौड़ी ही रखी है। अब हम इसके ऊपर ये वाली लेस लगाएंगे। इस तरह की लेस आप नीचे दबा के भी लगा सकते हैं और ऊपर रख के भी लगा सकते हैं। मैं इसको नीचे दबा कर ही लगाऊंगी क्योंकि मैं इसके ऊपर एक और वाइट कलर की एम्ब्रॉयडरी वाली लेस यूज़ करूँगी। तो इस तरीके से हम उल्टा करके इसको पट्टी के ऊपर रखेंगे और एक सिलाई लगा देंगे। और अब हम इसे इस तरह से सीधा करके यहाँ पर एक सिलाई और लगा देंगे। इससे लेस की एजेस जो है वो कपड़े के नीचे दब जाएंगी और सिर्फ बीच में जो कटवर्क वाला हिस्सा है वो नज़र आएगा। अब कपड़े की जो हमने चार इंच चौड़ी पट्टी नीचे से कट की थी उसे अटैच करेंगे इस लेस के नीचे यहाँ पर, ये देखिए इस तरह से। और अब एक सीधी सिलाई यहाँ पर लगा देंगे।
अब हम इसके ऊपर पिनटक्स करेंगे। तो यहाँ पर मैं रफली तकरीबन आधा आधा इंच की दूरी पर पिनटक्स कर रही हूँ, लेकिन अगर आप बिगिनर हैं तो आप पहले स्केल और चौक की हेल्प से सीधी सीधी लाइंस लगा लीजिए और उसके बाद ही उन लाइंस पर फोल्ड कर कर के पिनटक्स कीजिए ताकि आपके पिनटक्स बराबर दूरी पर आएँ। तो यहाँ पर मैं दो पिनटक्स कर रही हूँ इस तरह से। बहुत बारीक वाले पिनटक्स मैंने यहाँ पर नहीं किए हैं, थोड़े से चौड़े वाले पिनटक्स किए हैं। और अब इस तरीके से नीचे वाले कपड़े को फोल्ड करेंगे और एक क्रीज बना लेंगे इस तरह से। यहाँ पर अभी हम सिलाई नहीं लगाएंगे, क्रीज बना लेंगे और उसके बाद ये जो नेट वाली लेस है इसके ऊपर से एक्स्ट्रा नेट मैं यहाँ पर कट कर लूँगी और उसके बाद इस नेट वाली लेस को इस Trouser के नीचे अटैच कर दूँगी। ये जो कपड़ा फोल्ड किया था उसके नीचे हम अटैच करेंगे और बिल्कुल किनारी पर मैं सिलाई नहीं लगा रही हूँ, सिलाई मैं उतनी ही दूरी पर लगा रही हूँ जितने चौड़े मैंने पिनटक्स किए हैं यहाँ पर, इस तरह से। ये देखिए, तो इस तरह से हमारा Trouser का ये Design भी बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसके ऊपर प्रेस कर लेंगे। तो ये देखिए, इसके ऊपर मैंने प्रेस कर लिया है और आप देख सकते हैं कि कितना सुंदर हमारा ये Design बनकर तैयार हुआ है। तो इस Design के लिए मैंने Trouser की कोई एक्स्ट्रा लंबाई कट नहीं की थी, जितनी लंबाई तैयार चाहिए थी मैंने उतना ही कपड़ा कट किया था। लेकिन मैं आपको फिर भी रेकमेंड करूंगी कि आप पहले अपने Trouser के पौंचे का Design तैयार कर लीजिए और उसके बाद ही उसकी फ़ाइनल कटिंग कीजिए ताकि आपकी लंबाई बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हो। तो गाइज़, आज के लिए बस इतना ही। Trouser का हमारा ये Design बनकर तैयार हो चुका है और आप चाहें तो इसी तरह का Design अपनी बाजू पर भी बना सकते हैं। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल आइकन है उसे दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरे वीडियोस के रेगुलर अपडेट सबसे पहले मिल सकें। साथ ही आप मुझे Facebook पर भी ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो guys, thank you so much for watching. Bye bye.